Hello friends, welcome to our YouTube channel BHU Agriculture. I am Shubham Pal, pursuing my BSc Honours Agriculture from Banaras Hindu University. तो आज हम लोग बात करेंगे आईसीआर के एग्ज़ाम के बारे में। ICAR A I double E A All India Entrance Examination for Admission, और इस एग्ज़ाम को पिछले दो साल से एनटीए करा रहा है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। एनटीए जो कि नेशनल लेवल पे एक बॉडी है जो अदर एग्ज़ाम्स भी कराता है, जैसे सीएसआईआर का है, तो उसमें से आईसीआर भी है। तो बेसिकली आज हम लोग ICAR A I double E के जो बैचलर्स डिग्री प्रोग्राम है उनके बारे में बात करने वाले हैं। So total 11 bachelors degree program ICAR provide कराता है और in the field of agriculture and allied sciences other than veterinary sciences. So इसमें वेटनरी साइंसेस को इंक्लूड नहीं किया गया है क्योंकि वो नीट के थ्रू उसको आप प्राप्त कर सकते हैं। तो हम लोग बात कर लेते हैं आईसीआर के जो बेसिक रूल्स हैं एडमिशन के। उसमें पहला है agriculture university on 15% of the university seats. So जो भी आईसीआर से एक्रीडिटेड नेशनल एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें 15% सीट्स जो है वो रिजर्व होती है आईसीआर के थ्रू। उसके बाद है 100% सीट्स इन इन तीन यूनिवर्सिटी में, Rani Lakshmibai central agriculture university, NDRI Karnal और इसमें Rajendra Prasad central agriculture university. इनमें स्पेशल केस है तो इनमें सारी सीट्स जो हैं वो आईसीआर के थ्रू उसमें एडमिशन मिलता है। और not more than 40% candidate from any one state shall be admitted in any agricultural university. So किसी भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में एक ही सब्जेक्ट के लिए एक स्टेट से 40% से ज़्यादा स्टूडेंट उसमें एडमिशन नहीं ले सकते, ऐसा एक रूल है। सो, इसके एप्लीकेशन फॉर्म के लिए आप I C A R dot N T A dot N I C dot in इस वेबसाइट पे जाकर ऑनलाइन आप इसमें एप्लीकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Next is the candidate must also follow the instruction strictly as given in the information bulletin. So उसमें वहाँ पर जब जाएंगे एनटीए के साइट में, आईसीआर एनटीए के साइट में, तो आप देखेंगे वहाँ पे एक पीडीएफ मिलेगा। पीडीएफ का लिंक है इंफॉर्मेशन बुलेटिन के नाम से, तो वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और जो भी उसमें रूल्स हैं, रेगुलेशंस जो भी हैं आईसीआर में एडमिशन के, तो उसको आप पढ़ सकते हैं। एंड और इसी पीडीएफ में आपको मिल जाएगा कास्ट सर्टिफिकेट जो कि सेंट्रल के लिए होता है, उसका एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। डिसेबिलिटी, अगर आप फिजिकली डिसेबल्ड हैं तो उसके लिए भी एप्लीकेशन फॉर्म नीचे मिल जाएगा इस पीडीएफ में। सो जनरली आईसीआर का एग्ज़ाम एक जून तक कंप्लीट हो जाता है, but due to Covid nineteen इसके डेट को एक्सटेंड कर दिया गया था। तो लेटेस्ट डेट है फिफ्टींथ ऑफ जून इसके एप्लीकेशन फॉर्म के लिए। और आप W W dot I C A R dot N T A dot N I C dot in इस वेबसाइट पर जाके एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं।
तो ICAR total 11 bachelors degree programme provide कराता है, जो कि उनका ड्यूरेशन होता है फोर ईयर, चार साल के होते हैं कोर्स। तो इसमें देख सकते हैं आप बीएससी भी है और बीटेक के भी कोर्सेज हैं। बीएससी में एग्रीकल्चर है, हॉर्टिकल्चर है, फिशरी साइंसेस है, फॉरेस्ट्री है, कम्युनिटी साइंस है, और बीटेक में agriculture engineering, dairy technology, food tech, biotech, तो ऐसे इलेवन कोर्सेज इसमें हैं। सो इम्पोर्टेंट चीज़ जो है स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन या पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन जो है इसका आईसीएआर यूजी का, उसमें देख लीजिए ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन है, सीबीटी मोड ऑफ एग्जामिनेशन, और फिर इसमें ड्यूरेशन ढाई घंटे का है, two and half hours. Number of questions one fifty, एक सौ पचास क्वेश्चन है टोटल, मतलब तीन सब्जेक्ट है तो पचास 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 तीनों में डिवाइडेड है, और एक क्वेश्चन चार नंबर का, तो टोटल आप देख सकते हैं छः सौ मार्क्स का ये क्वेश्चन पेपर है। और माइनस वन नेगेटिव मार्किंग है अगर आप गलत आंसर करते हैं, और अगर, अगर आप अटेम्प्ट नहीं करते हैं तो जीरो मार्क्स रहेगा उसका। और तो इसका मीडियम जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा। सो ये चार मेजर सब्जेक्ट ग्रुप हैं जिनसे आप एग्जाम दे सकते हैं। पहला है पीसीएम, दूसरा पीसीबी, तीसरा पीसीए और चौथा ABC, agricultural biology and chemistry, जिसको अभी हाल ही में इस सब्जेक्ट ग्रुप को ऐड किया गया है। सो इसमें बहुत लोग का डाउट रहता है कि सर हम हमारा जो इंटरमीडिएट में सब्जेक्ट है उसके अलावा भी हम किसी और सब्जेक्ट ग्रुप से एग्जाम दे सकते हैं या नहीं। तो आईसीआर ये अलाउ नहीं करता है। आपको जिस आपका जो इंटरमीडिएट में सब्जेक्ट ग्रुप था उसी सब्जेक्ट ग्रुप से आपको एग्जाम देना पड़ेगा। So one of the important thing is eligibility criteria and qualification. तो इसको हम लोग देख लेते हैं। पहला है at least sixteen years of age on thirty first of August. So इकतीस अगस्त तक जो भी कैंडिडेट एग्जाम दे रहा है यूजी का उसको सोलह साल का होना चाहिए। दूसरा है Indian candidate must have passed ten plus two examination. So nationality आपकी इंडियन होनी चाहिए और आपका इंटरमीडिएट ट्वेल्थ कंप्लीट होना चाहिए, पास आउट होना चाहिए। और आपका ट्वेल्थ जो है एटलीस्ट आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं या ओबीसी से हैं या ईडब्ल्यूएस या यूपीएस से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका मिनिमम फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट marks होना चाहिए। और अगर आप एस सी एस टी से हैं, ट्रांसजेंडर या पीडब्ल्यूडी से हैं तो आपका मिनिमम फोर्टी परसेंट इंटरमीडिएट में मार्क्स होना चाहिए। सो, मैंने आपको बताया था कि ICAR total 11 UG programme कराता है, तो उसके अलग अलग क्राइटेरिया हैं। अगर आप बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर करना चाह रहे हैं तो आप कोई भी सब्जेक्ट ग्रुप आपका ट्वेल्थ में रहा हो, आप उस सब्जेक्ट ग्रुप से आप एग्जाम दे सकते हैं। लेकिन अगर आप देख रहे हैं जैसे बीटेक वगैरह में है तो बीटेक में आपका ट्वेल्थ पीसीएम या पीसीएमबी से होना चाहिए और आपको फिर एग्जाम में पीसीएम अटेम्प्ट करना पड़ेगा। तो ये आप पूरा क्राइटेरिया देख सकते हैं, इसमें पूरा दिया हुआ है। बीएससी ऑनर्स हॉर्टिकल्चर में भी आप आपका कोई भी ट्वेल्थ में अगर सब्जेक्ट है तो आप उससे दे सकते हैं।
सो, एक बार अगर आपका रिजल्ट आ चुका है और अगर आपको काउंसलिंग में बुलाया गया है तो आपका एडमिशन होने के बाद आपको हर मंथ में एनटीएस मतलब नेशनल टैलेंट स्कॉलरशिप दी जाएगी आईसीआर के थ्रू और उसका अमाउंट है थ्री थाउजेंड पर मंथ। हर महीने आपको तीन हज़ार रुपये दिए जाएंगे आईसीआर की तरफ से। ये जो स्कॉलरशिप दी जाती है इसमें एक कंडीशन है कि अगर आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं और उसी स्टेट की किसी भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में अगर आपका एडमिशन होता है तो फिर आपको एनटीएस नहीं मिलेगी, नेशनल स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। सो आईसीआर रिजर्वेशन भी आपको प्रोवाइड करता है अगर आप इन कैटेगरीज को बिलोंग करते हैं। एस सी एस टी है, फिर इसके बाद है O B C N C L. O B C आपको यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत है कि सभी ओबीसी स्टूडेंट्स को ये रिजर्वेशन मिलेगा ऐसा ज़रूरी नहीं है। जो एनसीएल से बिलोंग करते हैं, नॉन क्रीमी लेयर, जिसमें आपका इनकम सर्टिफिकेट देखा जाता है, तभी आपको ये रिजर्वेशन दिया जाएगा। उसके बाद है पीडब्ल्यूडी, अगर आप फिजिकली डिसेबल हैं तो उसका आपका एक सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, तब आपको रिजर्वेशन मिलेगा। ईडब्ल्यूएस है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, यूपीएस है, अंडर प्रिविलेज स्टेट, जहाँ पे आप नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स या उसमें और भी स्टेट्स बिलोंग करते हैं जैसे त्रिपुरा वगैरह है, तो फिर आपको रिजर्वेशन दिया जाता है उन कैटेगरीज के लिए। तो इसके बारे में जो पूरा डिटेल्स में वो जो पीडीएफ मैंने आपको बताया था इंफॉर्मेशन बुलेटिन के नाम से, उसमें आप देख सकते हैं। सो, इसका एप्लीकेशन फ़ी देख लीजिए आप, जनरल के लिए, ओबीसी के लिए, एससी एसटी और पीडब्ल्यू के। और यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप जब ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको किसी भी डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है, कोई भी सर्टिफिकेट की। बट जब आपको बुलाया जाएगा वहाँ पे ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए या फिर काउंसलिंग प्रोसीजर के लिए, तब आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाना पड़ेगा और वहाँ पे उनका वेरिफिकेशन होगा। तो जिस दिन आपका एग्ज़ाम होगा तो आपको कौन कौन सी चीज़ें लेके जानी है, तो print copy of admit card जो कि आप एनटीए से डाउनलोड करेंगे। उसके बाद एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होना चाहिए। उसके बाद कोई भी गवर्नमेंट ऑथराइज्ड आईडी होना चाहिए, जैसे कि आधार कार्ड है, पासपोर्ट है। और एक आपके पास अगर आप पीडब्ल्यूडी से हैं तो आपको उसका सर्टिफिकेट भी लेके जाना है। तो आप लोग में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो पहली बार ऑनलाइन एग्ज़ाम दे रहे होंगे, तो उनको पता नहीं होगा कि कैसे उनको यूज़ करना है, बटन्स वगैरह कैसे यूज़ करना है। तो उसके लिए आप जो टीपीसी है उसके लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और उसमें फ्री ऑफ कॉस्ट आपको एक नियर बाय एक सेंटर बताया जाएगा जहां पे आप जाके सीख सकते हैं बिना किसी फ़ी के। So last is the result. तो रिजल्ट आपका वही एनटीए की वेबसाइट में आएगा, आईसीआर एनटीए की वेबसाइट में आपका डिस्प्ले किया जाएगा और आंसर की भी वहीं पे आपको दी जाएगी। तो आप तीन दिन के अंदर जो आंसर की आती है, तो आप अगर आपको लगता है कि किसी क्वेश्चन में उसका रॉन्ग आंसर दिया गया है तो उसके लिए आप चैलेंज कर सकते हैं, बट आपको पर क्वेश्चन वन थाउजेंड पे करना पड़ेगा उसके लिए।
सो I C R N T A के द्वारा एक हेल्पलाइन भी प्रोवाइड की जा रही है, ये आप देख सकते हैं इसका नंबर, और ईमेल भी कर सकते हैं I C R at the rate N T A dot A C dot in पर। अगर आपको कोई डाउट है तो वहाँ पे आप कॉल कर सकते हैं। सो आई सी आर के द्वारा जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया था यूजी प्रोग्राम के लिए, उसके लिए मैंने आपको पूरा यहाँ पे डिटेल में सब कुछ बताया है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel BHU Agriculture को। बहुत बहुत धन्यवाद।